नमस्कार दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि Pizza Hut एप्लीकेशन में अकाउंट को कैसे क्रिएट कर सकते हैं। जी हाँ गाइज, आप भी जानना चाहते हैं कि Pizza Hut एप्लीकेशन में अकाउंट को कैसे क्रिएट कर सकते हैं, अकाउंट को कैसे बना सकते हैं। तो गाइज आज के इस वीडियो को स्टार्ट से लेकर एंड तक पूरा देखना। वीडियो स्टार्ट करने से पहले अभी तक आपने हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर सेट कर लीजिएगा, जिससे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहेगी। तो चलिए फ्रेंड्स, आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो गाइस सबसे पहले आपको प्ले स्टोर एप्लीकेशन को ओपन करना है। प्ले स्टोर एप्लीकेशन को ओपन करने के बाद गाइस यहाँ पर आपको Pizza Hut एप्लीकेशन को इंस्टॉल करना है। तो गाइस यहाँ पर मैंने इस एप्लीकेशन को पहले से ही इंस्टॉल करके रखा है। तो गाइस यहाँ पर आपको क्या करना है, यहाँ पर आपको सिंपली इस एप्लीकेशन को ओपन करना है। इस एप्लीकेशन को ओपन करने के बाद गाइस यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर आप Pizza Hut एप्लीकेशन में अकाउंट को क्रिएट करना चाहते हैं तो गाइस यहाँ पर आपको साइन इन और रजिस्टर के ऑप्शन पर क्लिक करना है। यहाँ पर आपको क्लिक करने के बाद गाइस यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर आपको इंटर your mobile number का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। तो गाइस यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर आप Pizza Hut एप्लीकेशन में अकाउंट को क्रिएट करना चाहते हैं तो गाइस यहाँ पर आपको मोबाइल नंबर को फिल करना है। तो गाइस यहाँ पर मैं मोबाइल नंबर को फिल करके आपको दिखा देता हूँ। तो गाइस यहाँ पर मैंने नंबर को फिल कर दिया। नंबर को फिल करने के बाद गाइस यहाँ पर आपको सबमिट ओटीपी के ऑप्शन पर क्लिक करना है। सबमिट ओटीपी के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको इंटर your OTP का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। तो गाइस यहाँ पर आपको ओटीपी आएंगे, वो ओटीपी को यहाँ पर आपको फिल करना है। तो गाइस यहाँ पर मैंने ओटीपी को फिल कर दिया है। ओटीपी को फिल करने के बाद गाइस यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर आपको सबमिट ओटीपी के ऑप्शन पर क्लिक करना है। सबमिट ओटीपी के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद आप देख सकते हैं यहाँ पर अपना अकाउंट क्रिएट हो चुका है। तो गाइस यहाँ पर आप देख सकते हैं इस तरह से आप Pizza Hut एप्लीकेशन में अकाउंट को क्रिएट कर सकते हैं। तो गाइस यहाँ पर आपको क्या करना है, यहाँ पर आपको my account के ऑप्शन पर क्लिक करना है। My account के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद गाइस यहाँ पर आपको my profile के ऑप्शन पर क्लिक करना है। My profile के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद गाइस यहाँ पर आप देख सकते हैं इस तरह से आप Pizza Hut एप्लीकेशन में अकाउंट को क्रिएट कर सकते हैं। तो गाइस यहाँ पर आप देख सकते हैं इस तरह से आप Pizza Hut एप्लीकेशन में अकाउंट को बना सकते हैं। तो गाइस कैसा लगा ये वीडियो आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर सेट कर लीजिएगा, जिससे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहेगी।